2013 के Supreme Court जजमेंट्स की बात करें तो Suresh Kumar Kaushal versus Naz foundation का मामला बड़ा महत्वपूर्ण मामला था। इस मामले में दिल्ली हाई कोर्ट से अपील जो है Supreme Court पहुँची थी। दिल्ली हाई कोर्ट ने जो कंसेंटिंग अडल्ट गे सेक्स का जो मामला था, उसको डिक्रिमिनलाइज कर दिया था, जो कि आईपीसी के सेक्शन 377 के अनुसार एक क्राइम था, पुनिशेबल ऑफेंस था और उसमें उम्र कैद तक की सजा दी जा सकती थी। जब ये मामला Supreme Court पहुँचा, यानी कि Suresh Kumar Kaushal मेनली पहुँचे, इसके अलावा कई रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस थी जो इस फैसले के विरोध में Supreme Court पहुँची थी। Supreme Court ने दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को बदल दिया और कहा कि जो सेक्शन 377 ऑफ़ आईपीसी है, उसमें कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल इन्फर्मिटी नहीं है, उसमें कोई भी ऐसी बात नहीं है जिसके चलते उसको कॉन्स्टिट्यूशनली इनवैलिड कहा जाए। हालाँकि Supreme Court ने ये रिग्रेसिव स्टेप एक तरह से लेते हुए और ये ज़रूर कहा कि जो पार्लियामेंट के पास पावर है और पार्लियामेंट को चाहिए कि कानून बनाकर इसमें बदलाव करे और जो कि पार्लियामेंट ने अभी तक नहीं किया है। इस जजमेंट के बाद Supreme Court की ये जो जजमेंट आई, इस पर काफ़ी लोगों के एक, एक तरह से लोगों का क्रिटिसिज्म भी आया कि आज के वक्त के हिसाब से ये जो दिल्ली हाई कोर्ट का फैसला था वो ज़्यादा सही था और जो Supreme Court ने डिसीज़न दिया है उसमें नैरो रीडिंग की गई है एंड इंटरप्रिटेशन भी इसी तरह से आईपीसी का आईपीसी सेक्शन 377 का किया गया है। लेकिन उसके बाद कुछ सालों बाद इस मामले के Navtej Singh Johar versus Union of India के केस में जो होमोसेक्सुअलिटी का जो उतना पार्ट जो आईपीसी के सेक्शन 377 का, जो कि कंसेंटिंग अडल्ट्स को एक तरह से पुनिशेबल ऑफेंस उन पे बनता था, उसको रीडिंग डाउन कर दिया और उसको एक तरह से decriminalise Navtej Singh Johar versus Union of India में कर दिया गया।